Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Doodh sevbhaji की रेसिपी। अगर आप रोज़ रोज़ की सब्ज़ी खाकर बोर हो गए हैं तो आप इसे बनाकर देखें, ये आपकी फेवरेट हो जाएगी। इसे बनाना भी बहुत आसान है, ये झटपट बनकर तैयार हो जाती है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में हम दो टेबलस्पून सरसों का तेल धुआं आने तक गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने के बाद हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरे के क्रैकल होने के बाद हम इसमें बारीक टुकड़ों में कटे हुए दो मीडियम साइज़ के प्याज और बारीक टुकड़ों में कटी हुई चार हरी मिर्च डाल देंगे। प्याज को हम लाइट गोल्डन होने तक भून लेंगे। इसी बीच हम यहाँ हाफ टी स्पून क्रश की हुई अदरक डाल देंगे और सभी चीज़ों को मिक्स करके इसे कुछ सेकंड्स और भून लेंगे, जिससे अदरक का कच्चापन चला जाए। इसके बाद हम यहाँ बारीक टुकड़ों में कटे हुए दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे। टमाटर के बाद मैं यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ, जिससे हमारे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे। ये देखिए, सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे टमाटर के सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। मसाले को अच्छे से मिक्स करके हम इसे कुछ सेकंड्स तक भून लेंगे। ये देखिए, हम इसमें लगभग क्वार्टर कप पानी डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके कुछ देर तक भून लेंगे। कुछ देर बाद आप देख सकते हैं मसाले सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें 750 मिलीलीटर दूध लगातार चलाते हुए डाल देंगे। अब हम हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए यहाँ उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद हम यहाँ फ्रेश धनिया के पत्ते डाल देंगे। धनिया पत्ते को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ एक कप सेव डाल देंगे। सेव डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर इसे एक से दो मिनट तक पका लेंगे। सेव को हमें इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये गल जाएगी और हमारी सब्जी ख़राब हो जाएगी। इसे लगभग दो मिनट तक पकाने के बाद अब हम गैस ऑफ कर देंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी डिलीशियस Doodh sevbhaji बनकर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और जैसा कि आपने देखा झटपट दस मिनट में बनकर तैयार भी हो जाती है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर लच्छे पराठे के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें।
और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। और अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो मेरे Facebook पेज को फॉलो कर लें। मैं फिर मिलती हूँ एक नए डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें।